हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे डोनट, वो भी बिना कुकिंग और बेकिंग के, जो कि घर पर बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम डोनट बनाएंगे ब्रेड से, जो कि बहुत ईजिली मिल जाती है। ये मैंने ब्रेड की दो स्लाइस ली है। ये देखिए, इस तरीके से ब्रेड पर हम कोई भी कटोरी रखेंगे और हाथ से थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये राउंड शेप में बनकर रेडी हो जाएगा और इसके ब्रेड का साइड्स का हम हटा देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से राउंड शेप में बनकर रेडी हो गया है। बस इस तरीके से मैंने दोनों ब्रेड को कट कर लिया है। अब हम लेंगे एक ढक्कन, कोई भी ढक्कन ले सकते हो, पानी की बोतल की या जो भी। तो ये बीच में रखकर हम इस तरीके से प्रेस करेंगे। आपने डोनट देखा होगा, बीच में से होल रहता है, बस वैसे ही रेडी करना है हमें। थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो अच्छे से इसकी शेप आ जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ईजिली निकल के आ जाती है। तो चलिए दूसरी ब्रेड को भी रेडी कर लेते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा प्रेस करेंगे। ये देखिए, बनकर रेडी हो गया है, दोनों ब्रेड रेडी हो गई है। ये लिया है मैंने ओरियो बिस्किट, ये दस रुपये का एक पैक है। इसमें एक डोनट बनकर रेडी हो जाता है। तो ये पैकेट से हम निकाल लेंगे और बिस्किट्स का जो वाइट पार्ट है वो हम निकाल कर एक बाउल में रख देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सारा वाइट पार्ट निकाल लेंगे बिस्किट्स का। तो इसका यूज़ हम डोनट को डेकोरेट करने के लिए करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सारे बिस्किट्स के वाइट पार्ट निकाल लेंगे और ये जो बिस्किट्स बचे थे इसको हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। आप चाहो तो इसको मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हो। ये लिया है दूध, तो दूध आप कैसा भी ले सकते हो, बॉईल या रूम टेम्परेचर जैसा भी। अब इसे हम दूध पर डालेंगे। हमें पूरा बिस्किट्स अच्छे से कवर करना है तभी ये सॉफ्ट होएगा। और आप चाहो तो बिस्किट्स को ग्राइंड भी कर सकते हो मिक्सी में। तो बच्चे अगर बनाते तो उनके लिए बहुत ईजी रहेगा, उन्हें ग्राइंड नहीं करना पड़ेगा, तो अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगे। दूध डालने से क्या होता है, सॉफ्ट हो जाता है। इसको थोड़ी देर के लिए हमें छोड़ना है। ये देखिए, थोड़ी देर बाद क्या होता है कि बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। अगर आप बिल्कुल बॉयल दूध डालोगे तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। आप जैसा भी चाहो बना सकते हो, ग्राइंड करके या दूध डाल के, जैसा भी। देखिए, बहुत अच्छे से इसे हमें चलाना है बिल्कुल। ये देखिए, बिल्कुल क्रीमी कर लेना है इसको। थोड़ा सा दूध हम और डालेंगे, थोड़ा गाढ़ा है, हमें थोड़ा सा स्मूथ पेस्ट चाहिए इसका। ये देखिए, दूध डालने के बाद हम थोड़ा सा और चलाएंगे इसे। इसे हमें बहुत अच्छे से चलाना है। जितना हम चलाएंगे उतना ही ज़्यादा ये ये देखिए चॉकलेट की तरह बनेगा। बिल्कुल देख लीजिए, चॉकलेट ही बना हुआ है, बस यही। अब चलिए इसका ये वाइट वाला हम रेडी कर लेते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दूध। दूध हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। हमें ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना, ज़्यादा लिक्विड भी नहीं, बस उस पर डेकोरेशन के लिए थोड़ा सा, बस ऐसे ही रेडी करना है हमें। तो ये देखिए, ब्रेड ले लिए जो हमने कट करी थी।
अब इस पर हमने जो बिस्किट्स का पेस्ट बनाया था वो इस तरीके से ऊपर लगा देंगे। एक लेयर इसकी लगाएंगे हम। ये देखिए एक लेयर लग गई है। अब इसके ऊपर हम ये दूसरा जो ब्रेड का पार्ट था वो इस तरीके से रख देंगे और थोड़ा सा हाथ से प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। बस ऊपर ही लगाएंगे हम, इधर नीचे नहीं लगाएंगे। अभी जो साइड्स का है, ब्रेड का जो साइड्स है उसको हम अच्छे से कवर कर देंगे बिस्किट्स के पेस्ट से। ये देखिए इस तरीके से, ताकि ये खुले ना, अच्छे से पेस्ट हो जाए। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे कवर कर दिया है। बस अब हमें इसे सिर्फ ऊपर अब हम इसके लगाएंगे। इसमें थोड़ा सा दूध डालने के, थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो आप देख सकते हैं, ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है तो आप दूध मिलाकर थोड़ा सा लिक्विड कर सकते हो। ज़्यादा गाढ़ा होगा तो ये इस पर लगेगा नहीं ब्रेड पर। ये देखिए इस तरीके से हम इसे बस हमें ऊपर ही लगाना है, नीचे वाले पार्ट में नहीं लगाना। ये देखिए इस तरीके से हम पूरे ब्रेड को कवर कर देंगे। ये देखिए रेडी हो गया है। अब हम ये वाइट वाली जो क्रीम हमने बनाई थी, ये देखिए इसको अब हम एक ये मैंने पाइपिंग बैग लिया है, तो आप कोई भी पन्नी ले सकते हो, दूध की जो पॉलीथीन होती है वो भी ले सकते हो। इसमें डाल देंगे हम। ये देखिए इस तरीके से हम डेकोरेट कर देंगे। तो डेकोरेशन आप जैसे भी चाहो कर सकते हो, थोड़ा सा लिक्विड रखना ताकि अच्छे से ये इस पर फैल सके। ये देखिए, ये देखिए पास से मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसे थोड़े से स्प्रिंकल डाल देंगे, तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप डेकोरेशन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो ये देखिए आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।